नमस्कार दोस्तों, ये एक फीमेल का पाम है और ये गल्फ में रह रहे सालों से। इनकी एज 37 पूरी हो चुकी है, 38 रनिंग है। इन्होंने लिखा है वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, शादी के पहले टीचिंग व्यवसाय करते थे, अभी हाउसवाइफ है, कॉन्फिडेंस की कमी है, हस्बैंड के साथ मिलकर कुछ काम करना या अकेले करना चाहिए, एक सवाल ये है। दूसरा सवाल ये है कौन सा बिजनेस करना चाहिए और क्या परिवार के लोगों के साथ करना चाहिए। अब ये जो पाम है बहुत प्रोग्रेसिव पाम है, इतना बड़ा मनी triangle आपके हाथ में है और अच्छी खासी बुध रेखा है, तो आप अगर बिजनेस करोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं। हाँ, आपने हस्बैंड का पाम भेजा था, उस समय मुझे जानकारी भी दी थी कि आपने कनाडा के लिए अप्लाई किया हुआ है। अगर आप वहाँ जाते हो तो, तो 100% बिजनेस करना वहाँ पर, पर आप गल्फ में हो तो कोशिश करिए कि वहाँ जाने के बाद बिजनेस की शुरुआत करें, क्योंकि छोटी-छोटी राहु रेखाएं काट रही है और गल्फ में मैंने देखा है जब व्यक्ति को छोटी राहु रेखा भी काटती है तो बहुत बड़े पैमाने पर आर्थिक नुकसान का सामना करना पड़ता है। तो एक तो इसके लिए रुक जाइए आप, जब आप का वहाँ जाना हो जाए उस समय आप आगे बढ़िए और 100% आगे बढ़िए। बहुत ज़्यादा ग्रोथ करोगे उसमें दो राय नहीं। रहा सवाल बिजनेस कौन सा करना चाहिए, आपके लगभग सभी माउंट योग्य है, आप जो चाहे वो बिजनेस करिए। आपका चंद्र पर्वत बहुत अच्छा है, आप पानी से रिलेटेड, डेयरी से रिलेटेड भी काम जीवन में कर सकते हो। बुध आपका अच्छा है, ये आपको बिजनेस में बहुत आगे निकालेगा। आप कंसल्टिंग कर सकते हो अगर आप करना चाहो, हर तरह का आप काम कर सकते हो जो आपकी मास्टरी है। हाँ, जो आपके हस्बैंड की मास्टरी है वो आप नहीं कर सकते क्योंकि आपकी रेखा डार्क कलर की नहीं है। तो जो फाइनेंस सेक्टर है उसमें आपको ध्यान लगाने की जरूरत नहीं है। ट्रेडिंग कर सकते हो आप, इस तरह का कोई भी कार्य कर सकते हो। उसी सवाल के अंदर दूसरा सवाल था परिवार के लोगों के साथ, तो मैं फेवर नहीं करूंगा। नो डाउट आपका जुपिटर माउंट अच्छा है, पर यहां पर कहीं ना कहीं उभार ज़्यादा है, तो ये पारिवारिक समस्याएं क्रिएट करता है, सांसारिक समस्याएं क्रिएट करता है। पर सांसारिक में कभी-कभी क्रॉस आ जाने पर व्यक्ति को रिलैक्स होता है, यानी हस्बैंड की ओर से तकलीफ नहीं होती, पर पारिवारिक समस्याएँ रहती है जीवन में। तो इस तरह के जुपिटर माउंट वालों को मैं कहूँगा नहीं कि परिवार के साथ मिलकर करें, पर जो भी करोगे वो बड़े लेवल पर जाएगा, ये गारंटी है। जो भी कार्य करोगे तो आप कॉन्फिडेंस क्रिएट करिए। एक तो मनी triangle छोड़कर भी दो तीन चीज़ें ऐसी है जो आपको काफ़ी अच्छी ऊंचाइयों पर लेकर जाएंगे। अब इस पाम को देखें तो पहले चीज यहां पर ये जब इंद्रधनुषी, इंद्रधनुषी तो शब्द यूज नहीं कर सकते, धनुषी आकार बनता है यहाँ पर, तब व्यक्ति समझदार होता है और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ता है। सेकेंड चीज, यहाँ पर स्पेस ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा तो नहीं है पर फिर भी ज़्यादा है। तो उच्च मध्यम वर्ग के लोगों के हाथों में जिस तरह की कंडीशन होती है इस तरह का आपका पाम है, तो ये भी एक्स्ट्रा एज देता है। सेकेंड चीज देखें तो यहाँ पर पूरा स्क्वेरिश पाम है, काफ़ी मेहनती होता है व्यक्ति और मेहनत करके अपने जीवन को सक्सेसफुल बनाता है। सबसे हाईलाइटेड है आपका अंगूठा। एक बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट या बड़े बड़े बिजनेसमैन या बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट्स के हाथ में जिस तरह का अंगूठा चाहिए उस तरह का अंगूठा है। ये आपको हंड्रेड परसेंट बहुत आगे लेकर जाएगा। फर्स्ट फैलेंज कितना नुकीला, आप जो चीज़ के पीछे पड़ जाते होंगे तो उसे पूरा करके ही छोड़ते होंगे। सेकंड फैलेंज भी अच्छा है, अपने हितों की रक्षा करते होंगे और जहां लॉजिक की ज़रूरत है वहां लॉजिक के साथ बात करते होंगे। ये इतना एडवांटेज वाला अंगूठा है, बहुत बड़ा अंगूठा है आपका। मांसल भी है, यानी आप अपने हितों की रक्षा करने वाले भी हो। सेकंड चीज, इतना स्ट्रांग व्यक्तित्व होता है कि इनसे बेटा बनकर जो चाहे मांग लो, बाप बनकर आप दस रुपए भी इनसे नहीं ले पाओगे, इतना स्ट्रांग व्यक्तित्व होगा इनका। गुरु पर्वत भी अच्छा है, उसमें कोई दो राय नहीं, पर थोड़ा सा उभार गलत जगह पर है उभार। अब ये उंगली थोड़ी सी कटी हुई मुझे लग रही है, अगर ये दोनों बैलेंस में होगी तो ठीक है, अगर ये उंगली थोड़ी सी भी ऊपर जाती है, पर मुझे लग नहीं रहा है कि ये जाती होगी। हाँ, आपके फैलेंज भी पूरे सपाट है, तो आप बिजनेस माइंडेड तो भरपूर होंगे। आपको आगे बढ़ी बढ़ना ही चाहिए। जिस तरह के आपके फैलेंज है, प्रेस किए हुए एक कपड़े की तरह आपके फैलेंज है, भरपूर बिजनेस माइंड होगा आप में। ये उंगली थोड़ी सी छोटी रह रही है, दो से तीन एम एम, तो बहुत बड़ा माइनस पॉइंट नहीं है, पर फिर भी रह रही है। तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट, अकाउंट्स, ये सारी चीज़ों में हार्डली टेन से फिफ्टीन परसेंट की थोड़ी सी कमी रहेगी, बाकी इससे ज़्यादा मेजर कमी पाई नहीं जाती।
बुध पर्वत बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। जो आपने बताया कि बिज़नेस आप कंसल्टिंग कर सकते हो, आप हमारे जैसा बिज़नेस जो पामिस्ट्री जैसा है, इस तरह का कंसल्टिंग का काम, चाहे कोई भी फील्ड का, ट्रेडिंग का आप, आप कर सकते हो। बुध पर्वत आपका अच्छा है, ये सारा काम बिजनेस कर सकते हो, कोई दुकान डाल सकते हो, ग्रोसरी शॉप डाल सकते हो, ये सारे कार्य आप आराम से कर सकते हो। या कोई कपड़े की दुकान है, शॉप है, ये भी आप कर सकते हो। क्योंकि बुध पर्वत आपका अच्छा है तो वाणी पर प्रभुत्व होता है, स्पष्ट वक्ता होता है, दिखने में सुंदर होता है और निखालस स्वभाव का होता है। जो सामने दिखा वो बता देगा, कुछ भी मन में नहीं रखता, इस तरह का बुध पर्वत वाला। और यहाँ पर खड़ी लाइनें भी है, ये भी प्लस पॉइंट है, व्यक्ति को सुंदरता भी देती है। ऐसे लोग कॉमर्स के स्टूडेंट भी हो या आर्ट्स के स्टूडेंट भी हो तो बेसिक टेक्नोलॉजी का नॉलेज तो जीवन में व्यक्ति रखता ही है। चाहे आप 80 साल के भी हो जाएंगे, उस समय जो भी टेक्नोलॉजी आएगी उसका बेसिक ज्ञान तो आपके पास रहेगा ही। सूर्य पर्वत पर देखें तो दो तरह की सूर्य रेखा जा रही है, एक पूरी इस तरह से और एक ये, ये मल्टी टैलेंट की ओर इशारा जाता है। सेकंड चीज, ये लगभग एक्टिव हो रही है 57, 58 के आसपास। यहाँ से एकदम कंफर्टेबल इनकम आपके जीवन में आएगी। और एक माइनस पॉइंट है, पर ये बहुत बड़ा माइनस पॉइंट तो नहीं है कि बहुत बड़ा क्रॉस नहीं बन रहा है। मैं इसका उपाय दे दूंगा आपको। ये थोड़ा सा विघ्न लाता है जीवन में, पर आपका हाथ काफ़ी सुंदर है रेखाओं के हिसाब से, तो बहुत ज़्यादा तकलीफ है तो आपको जीवन में नहीं आने वाली। एक बहुत बड़ा स्क्वायर आपके हाथ में बना है, अब इसका फल आपको मिले, आपके हस्बैंड को मिलेगा। ये इंटरनेशनल लेवल तक का काम व्यक्ति करता है, इस तरह का जब स्क्वायर होता है। और व्यक्ति अपनी आय से अधिक अच्छी तरह से जीवन में जीता है। आसपास के लोगों को लगता है कि इनके घर में, समझो एक एग्जाम्पल, 1 लाख की इनकम है, मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ, मेरे पास ज़्यादातर पाम उससे ज़्यादा इनकम वाले ही आते हैं। तो अगर 1 लाख की इनकम है तो व्यक्ति इस तरह से रहता है जैसे उसके घर में 2 लाख या 5 लाख की इनकम हो। पर ये इतना बड़ा स्क्वायर भी व्यक्ति को मल्टी मिलियनर बनाता है इंडियन रुपीस में। तो ये भी एक खासियत है। और बहुत ज़्यादा फैला हुआ कामकाज व्यक्ति के जीवन में होता है, तो आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट का भी काम जीवन में कर सकते हो। ये फ़ायदा आपको मिला तो ठीक है, नहीं मिला तो आपके हस्बैंड को तो 100% मिलेगा इस स्क्वायर का फ़ायदा। सेकेंड चीज़, एक अच्छी सी रेखा यहाँ चलकर इस तरह से गुरु पर्वत की ओर जा रही है। ये भी शो करती है कि कभी ना कभी आप जीवन में उच्च स्तर पर पहुंचोगे।
ये मैंने किसी कमजोर व्यक्ति के हाथ में नहीं देखी इस तरह की रेखा। ये व्यक्ति को अच्छी ऊंचाइयों पर लेकर जाती है, पर समय आने पर, और व्यक्ति पहुंचता ही है ऊंचाइयों पर। मल्टीपल प्रॉपर्टी की साइन भी बनी हुई है, तो जीवन में एक से अधिक प्रॉपर्टियां भी खरीदोगे या निर्माण करोगे। यहाँ हल्की सी विद्या रेखा भी बनी हुई है, तो बेसिक नॉलेज अच्छा खासा होता है व्यक्ति को, और ये रेखा भी व्यक्ति को सफलता दिलाती है। सेकंड, लोग पूछ पूछ कर काम करते हैं। यहाँ पर थोड़ा सा उभार ज़्यादा है तो सुबह उठने में हंड्रेड परसेंट आपको तकलीफ होती होगी, और एक बार बेड से व्यक्ति जाग जाता है और बेड से उतर गया, उसके बाद पूरा डे आप एक्टिव रहते होंगे, क्योंकि एकदम रोड की तरह फ्लैट है। तो उसके बाद आलस क्या होता है पता ही नहीं होगा। और कंटिन्यू रेखाएं आपकी चल रही है, कंटिन्यू, तो बुढ़ापे तक इनकम आती रहेगी और कई माध्यमों से आपके पास पैसा आएगा। अब जुपिटर माउंट आपका जिस तरह का है, मैंने वीडियो की शुरुआत में भी बताया, इस तरह का जुपिटर माउंट व्यक्ति को पारिवारिक और सांसारिक समस्याएं देता है। पति पत्नी के बीच में मतभेद होते हैं, फिर पारिवारिक मतभेद होते हैं, पर उसमें अगर कहीं पर क्रॉस आ जाता है तो व्यक्ति का पति के साथ संबंध अच्छा रहता है, अंडरस्टैंड वाला पति मिलता है। ये बहुत बड़ा एडवांटेज है। पर ये क्रॉस का मतलब ये होता है कि व्यक्ति बचपन में एक बार सर पे जोर से लगा हो, जो अभी तक याद हो, कई लोगों को स्टिच भी आते हैं सर में, और थोड़ा-थोड़ा सर दर्द का प्रॉब्लम रहता है। इस तरह की अगर कंडीशन होती है तो वो क्रॉस होता है, तो ऐसे लोगों को पति बहुत अंडरस्टैंडिंग वाला मिलता है, और हस्बैंड के हाथ में हो तो पत्नी अंडरस्टैंडिंग वाली मिलती है। तो ये एक बेनिफिट मिलता है, पर ये पारिवारिक समस्या है तो क्रिएट करवाता है। इसका मैं उपाय आपको दे दूंगा। यहाँ पर एक स्क्वायर भी है, जो आपने कहा भी है, टीचिंग करते थे हम। ये बत्तीस साल के पहले कोई ना कोई प्रॉपर्टी और छत्तीस साल में अथॉरिटी पोजीशन पर पहुंचता है व्यक्ति, और बोलने के कार्य में व्यक्ति को महारत हासिल होती है। कंटिन्यू चलने वाली रेखा है तो कंटिन्यू प्रोग्रेस आपका बना रहेगा जीवन में। यहाँ पर triangle बनते बनते रह गया है, जो कंप्लीट नहीं है, थोड़ा सा ओपन है। अगर ये कंप्लीट हो जाता है तो ये भी बहुत बड़ा एडवांटेज हो जाएगा आपके जीवन में, पर अभी फ़िलहाल कंप्लीट नहीं है। बाकी जुपिटर माउंट अच्छा है, जो भी कार्य करोगे फैला हुआ करोगे, उसमें दो राय नहीं। आपके हाथ से खाना बहुत टेस्टी बनता होगा। हाँ, किसी का सुनते नहीं होंगे, सुनाने की आदत होगी, ये एक माइनस पॉइंट रहेगा। बाकी कोई प्रॉब्लम आपके हाथ में शो नहीं हो रहा है।
अंदरूनी मंगल देखे तो एक व्यवस्थित है, तो शारीरिक ऊर्जा भी व्यक्ति में मध्यम से अच्छी रहती है और थोड़ी सी लाइन है तो इतनी भी लाइनें नहीं है कि व्यक्ति चिंतित स्वभाव रहे। और भारतीय समाज में इतनी लाइनें एक महिला के हाथ में होनी एक स्वाभाविक है, क्योंकि बहुत सारी जिम्मेदारियां लेकर चलती है भारतीय समाज में महिलाएं। केवल घर नहीं चलाती, बहुत सारी चीज़ों को चलाती है। भारी मंगल बहुत ही अच्छा है आपका, बहुत हिम्मती स्वभाव के होंगे। जब किसी से मिलते होंगे तो एनर्जी के साथ मिलते होंगे और आपके हाथ में ऐसा कोई मेजर संकट नहीं है, पर फिर भी संकट आएगा, उस समय अपने लेवल पर संकट का सामना करोगे। सबसे बढ़िया चीज़ है आपके हाथ में, जैसे बुध पर्वत आपका अच्छा है, उसी तरह का पर्वत आपका चंद्र पर्वत भी ट्रिमेंडस अच्छा है। आपको पानी पीना बहुत अच्छा लगता होगा, यानी जिनके चंद्र अच्छे होते हैं वो जब पानी पीते ना, उसमें भी उनको ऐसा लगता है जैसे कोल्ड ड्रिंक्स पिया, इतनी आन, इतना आनंद आता है पानी पीने में। और ये विदेश से संबंध लाता ही है और आप दस साल से विदेश में हो और जीवन भर विदेश में रहोगे। एक तो ये चीज़ हो गई, दूध से बनी चीज़ें बहुत भाती है, पर ज़रूरी नहीं बहुत सारी आइटमें दूध से बने बनने वाली, उसमें कोई ना कोई एक दो आइटमें तो बहुत आपको पसंद आती होगी। थर्ड, जब आप लोग पैसा कमाते हो तो घर के फर्नीचर भी देखने लायक होते हैं, और जब ऑफिस बनाते हो तो ऑफिस के फर्नीचर भी देखने लायक होते हैं। ये भी खासियत होती है। वैल्यू फॉर मनी परचेस करने वाले होते हैं, अच्छा परचेसिंग पावर होता है। मैं तो कहूँगा आप कोई ना कोई शॉप ओपन करिए, बहुत बेनिफिट होगी आपको, या कंसल्टिंग का काम, दो में से कोई ना कोई एक कार्य करिए, बहुत प्रोग्रेस मिलेगी आपको। तो चंद्र पर्वत बहुत अच्छा है, साथ में आपको एक अच्छी सी बुध रेखा का भी साथ मिला हुआ है, अच्छी सी बुध रेखा का भी साथ मिला हुआ है, पर तीन भागों में डिवाइड होकर, पर फिर भी बहुत बड़ा मनी triangle बना हुआ है। ठीक है, खर्च का पैमाना रहेगा, पर इनकम के स्रोत बड़े पैमाने पर क्रिएट होते व्यक्ति के जीवन में, तो ये बहुत बड़ा एडवांटेज है। एक लाइन ऐसी चल रही है, अब ये लाइन जब होती है तो बहुत बार व्यक्ति को हाजमा खराब होता है उस व्यक्ति का, इस लाइन के कारण। और बहुत बार ये लाइन जब ऐसे चलकर ऐसे चलती है तो देखा गया ससुराल पक्ष का भी इन्फ्लुएंस ज़्यादा रहता है जीवन में, तो ये चीज़ भी देखी गई है। पर 99% आपके हाथ में हाजमा प्रॉब्लम देता होगा, ऐसा मुझे लग रहा है इस लाइन के कारण, जो आपने मुझे पूछा भी है कि इसका मतलब क्या।
एक छोटा सा फॉर्क बन रहा है, ये आपको यात्राएं भी भरपूर कराएगा। है छोटा, यानी बहुत तो नहीं, पर फिर भी यात्राएं रहेगी आपके जीवन में। बाकी की ये जो fateline है, इसके बारे में हम fateline पर आएंगे तब डिस्कस करेंगे। चंद्र पर्वत पर देखें तो ये सारी लाइनें मोटी है, तो जब मोटी लाइनें होती है तो व्यक्ति को ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आती, लग्जरियस लाइफ होती है, अच्छा जीवन जीता है और शुक्र और गुरु दोनों का साथ मिला है आपको, तो एडवांटेज होता है, व्यक्ति बहुत अच्छी तरह पैसा कमाता है। और शुक्र अच्छा होता है तो व्यक्ति पैसा कमाता भी और खर्च भी करता है और अच्छी तरह से रहता है, कंजूस नहीं होता। तो ये एडवांटेज आपको भी मिला हुआ है। हृदय रेखा आपकी कंप्लीट गुरु पर्वत से शुरू होकर ये सीधी आगे बढ़ रही है और यहाँ पर फ्लड लाइन भी है, तो व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। और जुपिटर से शुरू हुई तो थोड़ा सा आदर्शवादी होते हो आप लोग, बचपन से नियम कानून बना लिए रहते हैं, मुझे इसी तरह जीना, इतने बजे उठना, इतने बजे सोना, इतने बजे लंच, इतने बजे डिनर, इस तरह की एक सिस्टम बनी होती है। उसमें जरा सा भी ऊपर नीचे हुआ तो आपको अच्छा नहीं लगता, गुस्सा आता है। तो ये कभी-कभी परिवार में प्रॉब्लम क्रिएट करती है ये लाइन। पर कमर्शियली जब आप जाओगे तो आपको यही लाइन सफलता भी दिलाएगी, क्योंकि सिस्टम से काम करने वाले लोग होते तो हाथ के नीचे के लोगों से बहुत अच्छी तरह से काम ले पाते। ये तो हो गया एक प्लस। जब इतनी अच्छी हृदय रेखा हो तो व्यक्ति भरोसे लायक होता है। गुरु को टच कर दी तो सौ रुपये भी किसी को दिया देना होगा तो याद करके देकर आओगे, इतने भरोसे लायक इंसान होते हो। सेकंड चीज, जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी वैसे वैसे जिम्मेदारियां बढ़ती जाएगी। ये कॉमन सी चीज़ है, कोई उसमें प्रॉब्लम नहीं है। और आगे का जीवन आपका काफ़ी उत्तम रहेगा, बहुत कम झंझटियों से पाला पड़ेगा, बहुत उत्तम जीवन जियोगे। पर जैसे जैसे परिवार बढ़ते जाएगा, उम्र बढ़ती जाएगी, वैसे वैसे जिम्मेदारियां बढ़ती जाएगी। बहुत ज़्यादा भी नहीं और बहुत कम भी नहीं। काफ़ी अच्छी हार्ट लाइन है, सेम उसी तरह की माइंड लाइन भी है आपकी उत्तम, पर माइंड लाइन आपकी अंदरूनी मंगल से शुरुआत हो रही है। तो प्लानिंग दुनिया भर का बनाते होंगे, दुनिया भर का, और ज़्यादातर प्लानिंग कागजों पे रहते होंगे या माइंड पे रहते होंगे, इम्प्लीमेंट नहीं होते। और थोड़ी सी चंद्र पर्वत की ओर झुक रही है हल्की सी, तो इमेजिनेशन पावर बढ़ाती है, और थोड़ी सी छोटी माइंड लाइन है तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा दबाव आने पर गुस्सा आता होगा आपको। बस ये एक माइनस पॉइंट। बाकी बुद्धि प्रतिभा में कोई कमी नहीं होगी, क्योंकि आपकी सारी लाइनें योग्य है।
अब आपकी जीवन रेखा देखें तो पूरी यहाँ से चलकर घुमाव ले रही है, तो पारिवारिक सोच वाला इंसान रहता है, परिवार के प्रत्येक व्यक्ति से टच रहता है। कहीं सिटी में भी गए तो घर में फ़ोन करोगे, यानी पारिवारिक सोच वाला इंसान बनता है इस तरह की रेखा वाला। अब आपके जीवन रेखा पर देखें तो यहाँ पर मुझे एक लगभग 15-16 के आसपास एक राहु रेखा ने कट करते देखा है। इस पीरियड में कोई ना कोई बाधा आई होगी और उसके 4-5 साल थोड़े से अच्छे नहीं गए होंगे, क्योंकि इतनी दमदार जीवन रेखा नहीं है, दो दो तीन तीन है, तो बहुत एक्स्ट्रा बर्डन आता है जीवन में, एक्स्ट्रा दबाव आता है जब एक्स्ट्रा जीवन रेखा होती है। तो एक 28 के आसपास राहु रेखा ने काटा, एक 31 के आसपास राहु रेखा ने काटा है, तो यहाँ पर कोई ना कोई रुकावट आई होगी। पर इसी पीरियड में बहुत सारे ऑफशूट भी है, तो आपको पता भी नहीं चला होगा कि कुछ रुकावट आई कि नहीं आई। उसके बाद एक 31 के आसपास राहु रेखा काट रही है, एक 36 के आसपास राहु रेखा काट रही है, एक 37 के आसपास राहु रेखा काट रही है। उसके बाद 40 के आसपास राहु रेखा काट रही है और इसी पीरियड के आसपास कोई ना कोई नियर एंड डियरर की डेथ भी होगी आपके। उसके बाद 40 के बाद 40, सॉरी 40 के बाद 44, 50, 56 और 64, ये इतनी राहु रेखा है आपको जीवन में डिस्टर्ब करेगी। अब ये जो नियर एंड डियर रखी, मैंने ये जो एज निकाली है वो दूसरे फोटोग्राफ से निकाली है, फिर भी मैं मुंह से बता देता हूँ आपको। एक 15-16 के आसपास, एक 28 के आसपास राहु रेखा ने काटा आपको, एक 31 के आसपास, एक 36 के आसपास, 37, 40, 44, 50, 56 और 64। ये इतनी रा-, रे-, राहु रेखा आपको परेशान करेगी यहाँ तक, जो मैंने आप इसे डायरी में नोट करके रख लेना। और यही अगर आप कनाडा जाना चाह रहे हो, वहाँ चले गए तो बहुत मामूली हर्ट होंगे आप, बहुत मामूली। पर अब गल्फ में रहे तो ये रेखा भी आपको लाखों का नुकसान दे सकती है। अब fateline पर चले तो आपका क्लोजअप यूज़ करते हैं हम।
fateline पर भी देखें तो एक कट लगभग उम्र 26 के आसपास है। यहाँ पर कोई ना कोई पारिवारिक कष्ट भी आया हो सकता है। सेकंड fateline चल ही रही है आपके साथ। एक लगभग सत्ताईस अट्ठाईस के आसपास कट है, ये चौबीस पच्चीस के आसपास है, एक थर्टी सिक्स के आसपास है, एक इन्वेस्टमेंट होगा आपका फोर्टी वन के आसपास। एक कट आपको यहाँ पर ये थोड़ा सा आर्थिक नुकसान ज़्यादा देगी और ये पीरियड होगा आपके जीवन का फोर्टी नाइन या फिफ्टी के आसपास। बाकी ऐसा मेजर कोई रुकावट नहीं है और ये कंटिन्यू मल्टीपल इनकम के स्रोत आपके पास ऑलवेज बने रहेंगे, ऑलवेज। तो जीवन में पैसा तो भरपूर कमाओगे, बहुत बड़ा मनी triangle है, बहुत बड़ा स्क्वायर है यहाँ पर आपको, तो पैसा तो भरपूर आपके जीवन में आएगा। हाँ, और ऐसी कोई बड़ी बाधाएं भी नहीं है कि बहुत बड़ी राहु रेखा काटती हो, ऐसा भी नहीं है। ये 44 के आसपास आपको नियर एंड डियरर का डेथ हो सकता है आपके जीवन में, कोई ना कोई, या कोई दोस्त हो या कोई ऐसा भी व्यक्ति हो जिस जो परिवार में ओल्ड एज हो, ऐसे लोगों की डेथ होती है। तो आशा रखता हूँ आपके सभी प्रश्नों के जवाब आपको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। एक सवाल आपका अधूरा रह गया, ये जब लाइन नीचे से शुरुआत होती है तो व्यक्ति खाते पीते घर में जन्म लेता है, बेसिक चीज़ों के लिए लड़ाई नहीं करनी पड़ती। सेकंड चीज़, जीवन रेखा से ये रेखा चंद्र पर्वत की ओर जा रही है तो व्यक्ति विदेश में आना जाना या विदेश सेटलमेंट शो करता है, तो आप ऑलरेडी 10 सालों से विदेश में ही हो। तो आशा रखता हूँ आपके सभी प्रश्नों के जवाब आपको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।